नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं आ गए हैं हम अपनी वीडियो लेके एमसीक्यूज की। जी हां, टर्म वन में आने वाले सारे के सारे इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज मैं आपको कराने वाला हूं। आज हम जो चैप्टर कर रहे हैं बच्चों, उसका नाम है Indian economy at the eve of independence. बच्चों ये पहला चैप्टर है इंडियन इकोनॉमी का। और दोस्तों सिर्फ और सिर्फ एमसीक्यूज ही नहीं, हम आपके लिए assertion and reason, case based studies question सब कुछ देने वाले हैं। और आप जानते ही हो कि आपको कहां मिलने वाले हैं, वो हमारी नेक्स्ट वीडियोस में मिलने वाले हैं बच्चों। तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम शुरू करते हैं आज का chapter Indian economy at the eve of independence. तो क्या कहता है पहला एमसीक्यू हमारा, चलिए शुरू करते हैं। पहली चीज भाई, foreign travellers define the finest quality of muslin, a type of cotton textile with its origin in Bengal as. Fill up the blank with the correct alternative. बच्चों आपने पूरा चैप्टर पढ़ लिया होगा, बट ये छोटी सी चीज आप इग्नोर कर गए होगे, तो ध्यान दीजिए। जो ब्रिटिश ट्रैवलर्स थे जब वो इंडिया आए थे तो उन्होंने इंडिया का जो एक कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री का एक कपड़ा होता था जिसको हिंदी में कहते हैं मलमल का कपड़ा, मसलिन, उसके कुछ और नाम भी होते हैं। तो बच्चों वो दोनों नाम आ सकते हैं आपके एग्जाम में। तो पहले क्या लिखा हुआ है, मलमल शाही, दूसरा है मलमल खास, और तीसरा है मलमल कपड़ा, और चौथा दे रखा है बोथ ए एंड बी। तो बच्चों इसका आंसर है डी। क्यों? क्योंकि इस मसलिन के कपड़े को हम दो नामों से जानते हैं, एक मलमल खास इंडिया में ही और एक मलमल शाही। तो बच्चों ये नाम आपको याद रखने हैं, ये इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज एग्जाम में आ सकते हैं, इग्नोर नहीं करना एक भी एमसीक्यू को, कॉपी पेन लेके बैठ जाइए। तो इसका आंसर क्या होगा बच्चों, डी होगा। तो D is the correct answer. अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बच्चों, British enabled India to be an importer of raw material and exporter of finished goods. भाई जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने इंडिया को एक्सपोर्टर ऑफ रॉ मटेरियल बना के रख दिया था और इंपोर्टर ऑफ फिनिश्ड गुड्स बना के रखा था। मतलब ब्रिटिशर्स ने हमारी इंडियन इकोनॉमी पे ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशंस लगाए थे, ऐसी टैक्स पॉलिसी लगाई थी, ऐसे टैरिफ्स और कोटास लगा दिए थे। कोटा मतलब लिमिट। ये ऐसी, अ, रूल्स एंड रेगुलेशंस फिक्स कर दी थी जिसकी वजह से इंडिया अपने यहां पर फिनिश्ड गुड्स जो बनते थे उसको बाहर नहीं सेल कर पाता था अच्छे से।
वो यहाँ का रॉ मटेरियल ही ब्रिटेन भेज पाता था। और यहाँ तो उल्टा लिख दिया इन्होंने, इन्होंने बोला इंपोर्टर ऑफ रॉ मटेरियल। नहीं नहीं, हम रॉ मटेरियल खरीदते नहीं थे, हम तो रॉ मटेरियल बना के एक्सपोर्ट करते थे। तो ये वाली स्टेटमेंट ट्रू नहीं है, ये वाली क्या होगी बच्चों? फॉल्स होगी, रिवर्स लिखा हुआ है। तो आंसर क्या होना चाहिए बच्चों इसका? आंसर होगा आंसर नंबर बी। जंप करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, उसको भी फोड़ते हैं भाई। तीसरा question, the opening of the Suez Canal 1869। बच्चों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 1869 में सुएज कैनल स्टार्ट हुआ था बच्चों। ये पहला आर्टिफिशियल वाटर वे था, वाटर वे था, बे नहीं, वाटर वे जो कि इंडिया और ब्रिटेन के बीच में बना था और इसने लगभग 7200-300 किलोमीटर के आसपास का डिस्टेंस कम कर दिया था। और इसकी वजह से ब्रिटेन और इंडिया के बीच में ट्रैवल करना, ट्रेड करना बहुत फास्ट हो गया पानी के जहाजों से। बच्चों आर्टिफिशियल वाटरवे का मतलब होता है जो पहले से नहीं होता, समुद्र के बीच में खुद ही रास्ता बनाया गया या नदियों के बीच में रास्ता बनाया गया, जहाँ से हम बहुत बड़े तो नहीं लेकिन अपने मीडियोकर साइज के प्ले, जो शिप्स वगैरह है उनको ले जा सकते हैं। तो जब ये सुएज कैनल खुला तो decrease the cost of transportation and made Indian market accessible. बिल्कुल सही बात है, एकदम सही बात कह रहा है। ब्रिटेन के लिए इंडिया तक पहुँचना बहुत आसान हो गया। तो भैया ट्रू है, ये सच्ची कहानी है और ऐसा ही हुआ था। 1869 के बाद ब्रिटेन का ट्रेड इंडिया के साथ बहुत ज्यादा बढ़ गया था। तो बच्चों इसका आंसर होना चाहिए आंसर नंबर ए। चलते हैं फटाफट से चौथे क्वेश्चन पे, life expectancy during the British India. बच्चों ये दुख देने वाला क्वेश्चन है। जब ब्रिटिशर्स ने हम पे शासन करा तो हमारी हेल्थ फैसिलिटीज पे बिल्कुल ध्यान नहीं दिया। अगर कोई महामारी, प्लेग वगैरह फैलती थी तो गाँव के गाँव तबाह हो जाते थे। और <clears throat> न्यूट्रिशन पे भी बिल्कुल ध्यान नहीं दिया बच्चों। क्या कह रहा है ये कि उस टाइम पे लाइफ एक्सपेक्टेंसी क्या थी बच्चों? तो मैं आपको बताऊँ, 66 इयर्स ना, मतलब ऑन एन एवरेज 66 साल भी हम लोग जिंदा नहीं रहते थे। 10 इयर्स ये तो कुछ ज्यादा ही कम हो गया, इतना भी नहीं था। 50 साल ना, 50 साल भी हम लोग जिंदा नहीं रहते थे, 50 साल से भी ज्यादा कम। हमारी एक्सपेक्टेंसी का रेशियो जो एज लिमिट थी वो 44 इयर्स तक गिर के आ गई थी, मतलब लगभग 43-44 इयर्स के आसपास ही लोग जिंदा रहते थे। तो एग्जैक्ट आंसर क्या होगा आपका? आंसर नंबर सी बच्चों, मात्र 44 साल की उम्र में ऑन एन एवरेज वहाँ पर लोग मर जाया करते थे जब अंग्रेजों ने, अ, इंडिया पे शासन किया था, राज किया था। तो हमारी हेल्थ पे ध्यान नहीं दे रहे थे वो लोग, हमारे न्यूट्रिशंस पे ध्यान नहीं दे रहे थे, हम लोगों से सिर्फ काम करवाया करते थे। और इसकी वजह से, और उन्होंने एजुकेशन फैसिलिटीज को प्रमोट नहीं करा, लोगों को पता ही नहीं चला इस बारे में कि बीमारियों से कैसे बचना है।
तो बच्चों C is the correct answer. बहुत बढ़िया। आते हैं अगले क्वेश्चन पे अपने। The number of deaths of children less than one year. भाई ऐसे बच्चे जो एक साल से, मतलब एक साल कंप्लीट करने से पहले ही अगर उनकी डेथ हो जाए, अगर वो मर जाए, तो ऐसे बच्चों को हम क्या कहते हैं? और ये रेशियो बता रहा है एज पर द, अच्छा thousand lives per birth is referred as. अच्छा भाई, तो ऐसे रेट को क्या कहते हैं जब एक हजार लाइफ्स के बीच में ऐसे बच्चे जो एक साल से पहले ही मर जाते हैं? तो बच्चों इसका आंसर होता है इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट। देखो कहीं लिखा हुआ दिख रहा है मैटरनल रेट नहीं, मैटरनल नहीं, ये रहा इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट। लेकिन बच्चों यहां पर एक और ऑप्शन दिया है आपको कंफ्यूज करने के लिए, तो डरना नहीं है। इस ऑप्शन में क्या लिखा हुआ है? इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेशियो, और यहां क्या लिखा हुआ है बच्चों? रेट। तो रेट और रेशियो में डिफरेंस होता है। आप रेशियो वाले आंसर पर टिक लगा दोगे तो आपका हो जाएगा गलत। देखो कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कितने सटीक क्वेश्चन है, छोटी छोटी गलतियों को ठीक करवा रहा हूं मैं आपकी। रेशियो नहीं, रेट पे ध्यान देना है और इसी पे टिक लगाना है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? आंसर होगा हमारा बी बच्चों। अच्छा जी, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। State the correct combination between the following columns. तो भैया कुछ ईयर्स दिए हुए हैं यहां पर, और उन ईयर्स के अंदर क्या-क्या काम हुए थे हमें उनसे मैच करना है। तो पहले अपना मैचिंग करके देखते हैं और फिर अपने ऑप्शंस पे चलते हैं। तो भैया सबसे पहले 1850, जरा कलर चेंज करा जाए, पहले इसको साफ कर देते हैं, बहुत बढ़िया। अब लाल रंग लिया जाए। 1850 में क्या हुआ था दोस्तों? तो हमारे YouTube channel पे जो शॉर्ट्स मैं अपलोड कर रहा हूं बच्चों, अगर वो शॉर्ट्स आप देखते रहोगे तो आपको इन सबके आंसर्स मिलना शुरू हो जाएंगे। हर एक शॉर्ट में एक एमसीक्यू और एक जो कॉन्सेप्ट है वो सॉल्व किया गया है, एक फैक्ट बताया गया है इंडियन इकोनॉमी के बारे में हो, चाहे वो चाहे वो मैक्रो इकोनॉमिक्स के बारे में हो। तो जिसने जिसने हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो फटाफट से सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन पे प्रेस कर दो, जिससे आपको ऐसे मैचिंग कॉन्सेप्ट और एमसीक्यूज के जवाब वहां डेली बेसिस पे मिलते रहेंगे बच्चों। तो 1850 वो साल है जहां पर सबसे पहले इंडिया ने रेलवे को इंट्रोड्यूस किया था। ये रहा जी 1850 का ऑप्शन होना चाहिए second year, British introduced railway in India. ठीक है जी, तो ए के साथ सेकंड आ रहा है, हमने एक चीज तो ढूंढ ली। तो यहां पर ए के साथ सेकंड, अरे दो दो ऑप्शन में आ रहा है, ए में भी आ रहा है, सी में भी आ रहा है। मैं आपको एमसीक्यू करने का तरीका बता रहा हूं, ए के साथ सेकंड तो फिक्स हो गया। दूसरा भाई ये वाला भी ऑप्शन हमें पता है, 1921 is the year of great divide. बच्चों 1921 को ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये एक ऐसा साल है जिस साल के बाद भारत की पॉपुलेशन कभी गिरी नहीं, हमेशा इंक्रीज होती गई, हमने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा, चाइना को भी पीछे छोड़ने वाले हैं। तो 1921 is known as the year of great divide. तो बी का होना चाहिए फोर्थ। अब देखो बी का फोर्थ, अरे वाह, ये ए और सी में से ही आंसर होने वाला है, क्योंकि बी के साथ फोर्थ यहां भी है और यहां भी है, यहां भी, अरे सब में बी के साथ फोर्थ है, कंफ्यूज कर रहा है भैया। तो ये दो तो हमने कर लिए, यहां तक तो हम सेट बैठ रहे हैं, ए और सी में से आंसर बैठेगा। अब तीसरे पे आ जाओ, 1907 में क्या हुआ था बच्चों? तो 1907 में हुआ था बच्चों स्टैब्लिशमेंट ऑफ टिस्को कंपनी, जो Tata iron steel corporation of India है, उसका स्टैब्लिशमेंट हुआ था 1907 के अंदर। तो सी के साथ फर्स्ट आ रहा है, सी के साथ फर्स्ट, बच्चों आंसर निकाल लिया है हमने कितनी आसानी से। अब यहां पर आ रहा है सी के साथ थर्ड, जो कि गलत हो गया, और इस वाले को तो हम पहले ही गलत साबित कर चुके हैं, इस वाले को भी हम पहले ही गलत साबित कर चुके हैं। तो C is the correct answer. और लास्ट वाले आंसर को भी हम जरा मैच करके देख लें कि अठारह सौ चौवन में क्या हुआ था बच्चों। अरे वाह, ये तो वही साल है जब इंडिया ने सबसे पहले अपनी ट्रेन चलाई थी। कहां से? मुंबई से थाने के बीच में। तो अठारह सौ चौवन में हुआ था फर्स्ट रेलवे ब्रिज, जो कि बंबई और थाने को जोड़ता है। तो हमने सारे के सारे ऑप्शंस को मैच कर लिया है और सी हमारा सही आंसर हो गया है। कंप्यूटर जी आपका नंबर है, कंप्यूटर जी ने हमारे आंसर को सही बता दिया। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है हमारा, ये कहता है what was India's growth rate of aggregate real output and per capita output during the first half of the twentieth century. बच्चों थोड़ा बहुत डेटा भी आपको याद रखना पड़ेगा कि हमारी ग्रोथ रेट क्या थी और पर कैपिटा इनकम की रेट हमारी क्या थी। तो बच्चों मैं आपको बता दूं, इसमें ऑप्शंस में जुगाड़ नहीं लग सकता, इसमें आपको याद रखना पड़ेगा इस वाले पॉइंट को। तो इसको कॉपी पेन लेके नोट कर लीजिए बच्चों। जो हमारी उस टाइम पे ग्रोथ रेट थी बच्चों वो थी लेस देन टू परसेंट और जो पर कैपिटा इनकम थी वो थी जीरो पॉइंट फाइव परसेंट। तो बी हमारा सही आंसर होना चाहिए, बाकी कोई भी आंसर सही नहीं होगा। तो कंप्यूटर जी आंसर बताइए जरा फटाफट से, बी हमारा सही आंसर हो गया। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चों। Whose estimates are considered as the more reliable. यहां पर रिलायबल की बात हो रही है, Regards to estimation of national income and per capita income during the colonial period. भाई अंग्रेजों के शासन के टाइम पे नेशनल इनकम निकालने के लिए, हमारे देश की इनकम आय को कैलकुलेट करने के लिए कई सारे इकोनॉमिस्ट ने कोशिश करी और निकाली। बट सबसे ज्यादा भरोसेमंद तरीका जो माना गया था बच्चों, वो माना गया था वी के आर वी राव का। बच्चों इंडियन इकोनॉमी पढ़ रहे हो, कॉपी पेन लेके बैठना जरूरी है ताकि आप नोट्स बनाते रहो। ये सारे के सारे क्वेश्चन गारंटी से आपके एमसीक्यूज एग्जाम में आने वाले हैं बच्चों, तो एक एक एमसीक्यू इंपॉर्टेंट है, ध्यान से कर लीजिए। तो इसका आंसर क्या है बच्चों? डॉक्टर, अ, मतलब वी के आर वी राव। तो इसका आंसर हो गया बच्चों डी। तो कंप्यूटर जी ने भी आंसर डी बता दिया। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं फटाफट से। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है Indian economy on the eve of independence is categorised. अब हमें यह बताना है कि जब हमारा देश आजाद हुआ, मतलब अंग्रेज भारत को छोड़ के गए, या कह दो हमने उनको भगाया, तो उस टाइम पे हमारे भारत की कंडीशन कैसी थी ये बताना है। तो पहली बात बताई कि स्टैग्नेंट। स्टैग्नेंट का मतलब होता है एकदम बेकार इकोनॉमी, मतलब जिसकी ग्रोथ बिल्कुल रुकी हुई है, ना के बराबर है। तो हाँ जी, बिल्कुल ऐसे ही इकोनॉमी पे वो हमें छोड़ के गए थे, बहुत बुरी कंडीशन भारत की बना के गए थे, और आज हम इस लेवल पे पहुंचे हैं कि हम ब्रिटेन से बेटर कंडीशन में आ सकते हैं बहुत जल्दी, अगर डेवलपमेंट की स्पीड हमारी अच्छी चलती रही और ये कोरोना जैसी बीमारियों ने हमें परेशान नहीं किया तो। अगला बैकवर्ड, बिल्कुल जी पिछड़ी हुई इकोनॉमी थी। हमारे पास ना तो इरिगेशन फैसिलिटी अच्छी थी, ना ही टेक्नोलॉजी थी। हमारा पहला रॉकेट भी साइकिल पे गया था बच्चों। अच्छा जी, कॉलोनियल एकेडमी, हाँ जी कॉलोनियल, अ, एकेडमी कह रहा हूँ, सॉरी, कॉलोनियल इकोनॉमी। ये कॉलोनियल इकोनॉमी पे छोड़ के गए थे, क्यों? क्योंकि अंग्रेज जब किसी भी देश पे कब्जा करते थे तो उसको कॉलोनियल इकोनॉमी, मतलब उस देश को अपनी कॉलोनी डिक्लेयर कर दिया करते थे और उनका एक्सक्लूसिव राइट होता था उस कॉलोनी से सिर्फ बेनिफिट्स लेने का, उसको कुछ देने का अधिकार नहीं, मतलब देने की ड्यूटी नहीं होती थी उनकी, सिर्फ लेते थे वो। तो इंडिया की इकोनॉमी कॉलोनियल इकोनॉमी थी। तो बच्चों तीनों ही रीजंस हैं, तीनों ही आंसर्स हैं, तो आंसर होना चाहिए इसका डी, मतलब ऑल ऑफ द अबव। तो बच्चों आंसर हो गया इसका डी। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? The main objective of the zamindar. जमींदार, भाई जमींदार होते हैं, तगड़े लोग होते हैं जिनके पास खूब सारा पैसा होता है। अंग्रेजों के टाइम पे भी जमींदार होते थे और ब्रिटिशर्स का ये एक लैंड सेटलमेंट सिस्टम होता था, मतलब इसके थ्रू ब्रिटिशर्स पैसा कमाते थे दोस्तों। वॉज टू, क्या था इसके लिए? जमींदार सिस्टम ब्रिटिशर्स ने क्यों लागू किया था? तो भाई देखते हैं। Improve the economic condition of the cultivator. भाई अंग्रेजों ने कभी भी किसानों के बारे में तो सोचा ही नहीं, तो इंप्रूव करने की बात तो आप छोड़ ही दो, तो पहला वाला ऑप्शन तो नहीं हो सकता। दूसरा, इंप्रूव द क्रॉप यील्ड। भाई अंग्रेजों ने क्रॉप को क्रॉप की यील्ड को मतलब क्रॉप प्रोडक्शन को बढ़ाने पे कभी फोकस नहीं दिया। और हमारा अच्छा अच्छा टेक्नोलॉजी बिल्कुल नहीं, टेक्नोलॉजी वगैरह भी उन्होंने हमें बिल्कुल नहीं समझाई, तो ये वाली चीज भी नहीं हो सकती। कलेक्शन ऑफ रेंट, हाँ ये उन्होंने बहुत करा भाई। रेंट का मतलब यहां पर किससे है बच्चों? यहां बात हो रही है हमारे आमिर खान जी की मूवी से, लगान। अच्छा जी, with no interest in the economic condition of the cultivator, बिल्कुल मतलब अंग्रेज जो है इतना ज्यादा लगान वसूल करवाते थे, किसके थ्रू? जमींदार के थ्रू, कि भाई किसान चाहे अमीर हो गरीब हो, उसके घर में खाना हो ना हो, उसको लगान तो देना ही देना पड़ता था। अच्छा जी, तो यही हमारा सही आंसर है। अगला है कॉपरेशन, बिल्कुल कॉपरेशन तो वो करते ही नहीं थे, तो ये वाला आंसर भी नहीं हो सकता। It means C is the correct answer. तो हमारा आंसर आ गया सी बच्चों। तो दोस्तों चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 11, the main reason for stagnation of Indian agriculture during the British rule. भाई अंग्रेजों की एक नीतियां थी, तो हमें यह बताना है कि अंग्रेजों की ऐसी कौन सी पॉलिसी थी जिसकी वजह से जो हमारा एग्रीकल्चर था वो बहुत ज्यादा डाउन हो रखा था, उसमें ग्रोथ ही नहीं हो रही थी। तो भाई एग्रीकल्चर के बारे में पूछा है, पूरी इकोनॉमी के बारे में नहीं पूछा, तो एग्रीकल्चर वाली ही बात करनी है यहां पर। तो एग्रीकल्चर में कौन सी है? टेक्नोलॉजी नहीं आएगी यहां पर, इरिगेशन फैसिलिटी आ सकती है, लैंड सेटल, अरे वाह, एमसीक्यूज में जो सही होता है वो सही नहीं होता, जो सबसे ज्यादा सही होता है वो सही होता है। तो लैंड सेटलमेंट सिस्टम एक कर्ज था, मतलब अंग्रेजों ने इतना ज्यादा मुश्किल कर रखा था किसानों की जिंदगी को कि भाई आपको लगान देना ही पड़ेगा, और लगान बहुत ज्यादा अमाउंट में होता था, पचास पचास परसेंट लगान, अस्सी अस्सी परसेंट लगान अगर कोई दे नहीं पाता था तो, तो इतना ज्यादा लगान होने की वजह से किसानों की हालत जो है बहुत खराब होती थी। किसान उगाते थे लेकिन अपने लिए कुछ बचा नहीं पाते थे, टैक्स सिस्टम में ही सारा का सारा चला जाता था। तो यही आंसर होना चाहिए आपका बच्चों, कभी भी कुछ भी आ जाए डी इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं हो सकता। तो एग्रीकल्चर के सबसे ज्यादा खराब होने का रीजन, मेन रीजन क्या है बच्चों? Land settlement system by colonial government. तो इसका आंसर होगा सी ऑप्शन। तो भाई आ जाओ जरा फटाफट से, C is the correct answer. अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? The main reason for food shortage in India after partition. पर इंडिया में जब भारत में विभाजन हुआ, जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान दोनों अलग अलग हुए तो इंडिया में ना खाने की कमी हो गई। उसके पीछे क्या रीजन था बच्चों? बच्चों पंजाब सिंध का एक बहुत सारा एरिया जो है वो पाकिस्तान के कब्जे में चला गया और वहां पर खेती बहुत अच्छे से होती थी। तो ये एक सबसे मेन रीजन है। तो अगर ऐसा कोई ऑप्शन है तो वही आंसर होगा। Low productivity in Indian agriculture नहीं, इंडिया की एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी ठीक ठाक थी, बट फूड सरप्लस एरिया, ऐसा एरिया, क्योंकि पहले तो पाकिस्तान भी इंडिया के साथ ही था, इंडिया में ही मतलब इंडिया का ही हिस्सा था, तो फूड सरप्लस एरिया जो था वेस्ट पंजाब का और सिंध का, वो कहां चला गया बच्चों? पाकिस्तान के हिस्से में आ गया। That is the main reason कि यहां पर वो एरिया जाते के साथ ही इंडिया में फूड की शॉर्टेज होना स्टार्ट हो गई। बाकी ऑप्शंस गलत हैं। C is the correct answer, sorry B is the correct answer, B option है तो B is the correct answer. C तो गलत ही बता दिया मैंने, तो B is the correct answer. तो कंप्यूटर जी ने हमारी गलती सही कर दी, बोलने में मिस्टेक हो गई लेकिन बी पे ही सही लगाया हमने। अच्छा जी, अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? Which of the given unemployment is predominant in the context of Indian agriculture. मतलब अब यहां पर भी एग्रीकल्चर की बात कर रहे हैं भाई, ईव ऑफ इंडिपेंडेंस में हम लोग मोस्टली एग्रीकल्चर से रिलेटेड चीजें ही करते थे। तो मतलब इंडिया की लगभग 77% के आसपास पॉपुलेशन एग्रीकल्चर पे ही डिपेंडेंट थी, इसलिए एग्रीकल्चर से रिलेटेड क्वेश्चन ज्यादा आने वाले हैं आपके एग्जाम में। तो क्या कह रहा है ये? ये कह रहा है कि सबसे ज्यादा अनएम्प्लॉयमेंट एग्रीकल्चर में कौन सा वाला पाया जाता था। तो एम्प्लॉयमेंट बच्चों कई तरह के होते हैं। तो पहला क्या है? स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट। भाई स्ट्रक्चरल, स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट होता है हमारी इकोनॉमी के स्ट्रक्चर के चेंज होने की वजह से। जैसे जैसे नई नई टेक्नोलॉजी, नए नए पैटर्न ऑफ डिमांड आते रहते हैं, वैसे वैसे पुरानी चीजों की डिमांड कम होती रहती है। तो जो चीजें पुरानी चीजें, जो लोग पुरानी चीजें बनाते थे उनकी नौकरियां जाती रहती हैं, वो लोग बेरोजगार होते रहते हैं, या फिर उन्हें नई चीजें सीखनी पड़ती हैं तब उनको नौकरियां मिलती हैं। तो कह रहा है स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट ये नहीं था। फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब होता है जब आप थोड़े टाइम के लिए, अ, आपको नौकरी मिल जाती है और उसके बाद आप, या फिर थोड़े टाइम के लिए किसी एक्टिविटी में, इकोनॉमिक एक्टिविटी में आप इंडल्ज होते हो और उसके बाद थोड़े टाइम के लिए आप नौकरी या फिर एक्टिविटी नहीं कर पाते। मतलब पूरे साल के पीरियड में कुछ टाइम आप नौकरी पे रहे, कुछ टाइम आप नौकरी पे नहीं रहे, कुछ टाइम आपके पास काम था, कुछ टाइम आपके पास काम नहीं था, उसे कहते हैं फ्रिक्शनल। और तीसरा होता है डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट। डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब यह होता है कि जब एक ऐसी जमीन है, इस जमीन पे सिर्फ दो आदमियों की जरूरत है, टू पर्सन्स की, बट इस पे पांच लोग काम कर रहे हैं, तो बाकी के तीन लोग जो एक्स्ट्रा हैं बच्चों, ये काम कर तो रहे हैं बट इनके काम का कोई बेनिफिट नहीं मिलने वाला, क्योंकि जो काम ये पाँच लोग मिलकर कर रहे हैं वही काम ये दो लोग भी कर सकते हैं। इसलिए ऐसे लोगों को डिसगाइज्ड मतलब छुपी हुई बेरोजगारी कहा जाता है कि ये लोग दिख तो रहा है कि काम कर रहे हैं बट एक्चुअल में इनके काम से कोई आउटपुट इकोनॉमी को नहीं मिलने वाला है। तो इंडिया में ये वाला अनएम्प्लॉयमेंट सबसे ज्यादा पाया जाता था, पाया जाता है अभी भी। तो जितने लोगों की जरूरत है उससे ज्यादा लोग उस जमीन पे काम कर रहे होते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा बच्चों? C is the correct answer. बहुत बढ़िया। अब आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है बच्चों? Which of the given statement are correct with regard to commercialization of agriculture? बच्चों कॉमर्शियलाइजेशन का मतलब क्या होता है? कॉमर्शियलाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर का मतलब हुआ कि जो यहाँ के किसान थे वो फूड क्रॉप्स को छोड़ के, खाने पीने वाली फसलें छोड़ के ऐसी फसलें बनाने लग गए जो सीधा बिक जाती हैं, जिनमें अच्छे पैसे मिलते हैं, जैसे गन्ना हो गया, इंडिगो हो गया, जूट हो गया और मिंट की खेती हो गई, पिपरमिंट वगैरह। ऐसी खेती को, ऐसे प्रोडक्शन को हम कहते हैं कॉमर्शियलाइज्ड क्रॉप्स। तो कह रहा है कि इंडिया का जो कॉमर्शियलाइजेशन हुआ था एग्रीकल्चर का, उसके पीछे कौन सी बात सही है? पहला, प्रोडक्शन फॉर सेल्फ कंजम्पशन। नहीं भाई, सेल्फ कंजम्पशन का मतलब होता है खुद खाने के लिए उगाना। Production of cash crops instead of food crops, ये वाली बात सही लग रही है कि भाई आप फूड क्रॉप्स की जगह पे कौन सी कैश क्रॉप्स को प्रोड्यूस कर रहे हो, तो इस वाली बात पर टिक लगा देते हैं। दूसरी, production of crops for sale in the market, ये भी बात सही है, ये आपकी तुरंत की तुरंत मार्केट में बिक जाती है, सेल हो जाती है। अगला है commercialisation improve the economic status, नहीं ये गलत बात है, कॉमर्शियलाइजेशन की वजह से कभी भी इंप्रूवमेंट नहीं आई थी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number two and option number three, B is the correct answer, B is the correct answer. तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा, देखो जरा, ये कह रहा है कि Indian farmers voluntarily agreed to switch from subsistence farming towards commercialization of agriculture. The given statement is true or false. ये कह रहा है कि जो भारत के किसान थे वो अपनी मर्जी से कॉमर्शियलाइजेशन की तरफ चले गए थे। बिल्कुल ऐसा नहीं है बच्चों, जब कॉलोनियल पीरियड था तो अंग्रेजों ने हमारे भारतीय किसान जो थे उनको फोर्सफुली कॉमर्शियलाइजेशन की तरफ प्रेरित किया था। उनसे कहा था कि भैया आपको ये कॉमर्शियलाइज क्रॉप उगानी पड़ेंगी। पहले तो भारत के किसान जो थे वो वैसे ही फ्लोरिस्ट थे, वो सिर्फ सबसिस्टेंस फार्मिंग करते थे, मतलब बेचने बेचने की दिक्कत नहीं थी उनको, वो तो अपने, अपना पेट भरने के लिए सिर्फ खेती वगैरह किया करते थे। तो ये वाली स्टेटमेंट बिल्कुल फॉल्स है। कंप्यूटर जी जरा आंसर बताइए हमें। बिल्कुल सही बच्चों, आंसर हो गया इसका बी। अगला क्वेश्चन क्या कहता है बच्चों, Which two industries were adversely affected as a result of partition? ये बहुत दुखद घटना है। पार्टीशन, बंटवारा। यहां पर पार्टीशन का मतलब है जब इंडिया और पाकिस्तान अलग हो गए। दोस्तों मोहम्मद अली जिन्ना, महात्मा गांधी, इनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था। तो जिन्ना ने कहा भैया हमें हमारा, हमारा पाकिस्तान दे दो, अगर हमें आप भारत का प्रधानमंत्री नहीं बना सकते तो। तो उन्होंने कहा ठीक है जी हो जाएगा। और उन लोगों ने वो एरिया मांगा जिस एरिया में जो लैंड फर्टिलिटी थी वो बहुत ज्यादा थी, और वहां पर मेनली जो खेती थी ना बच्चों, वो होती थी मेनली खेती किसकी, कॉटन की और जूट की। ये कॉटन और जूट इंडस्ट्रीज तो थी इंडिया के अंदर, बट इसकी खेती होती थी किधर, पाकिस्तान के अंदर। अब जब भारत पाकिस्तान डिवाइड हो गया, आपने फिल्में देखी होंगी पुरानी, क्या मारकाट मची थी उस टाइम पे, तो इन दोनों के बीच में जो ट्रेड था ना वो बंद हो गया। एक हिंदू मुसलमान को मार रहे हैं, मुसलमान हिंदू को मार रहे हैं, ट्रेन की ट्रेन पूरी की पूरी क्या हो रही है, लाशों से भरी हुई जा रही है और लाशों से भरी हुई आ रही है। आप लोगों ने गदर मूवी में ये सीन देखे भी होंगे। तो भाई उस टाइम पे जो कॉटन और जूट इंडस्ट्री थी इंडिया की, उसको बहुत इफेक्ट हुआ कि भाई वहां से ट्रेड होना बंद ही हो गया। अब कच्चा माल आएगा नहीं तो फैक्ट्रीज कैसे काम करेंगी, तो फैक्ट्री उस टाइम पे क्या हो गई थी, पूरी की पूरी बर्बाद हो गई थी। तो ये दो इंडस्ट्रीज थी जिन पे बहुत ही एडवर्स इफेक्ट पड़ा था, मतलब बहुत नेगेटिव इंपैक्ट पड़ा था। तो इसका आंसर होना चाहिए बच्चों बी। शुगर इंडस्ट्री नहीं आएगी और फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री तो उस टाइम पे इतनी ज्यादा चलती ही नहीं थी। तो बाकी सारे ऑप्शन हमारे गलत होते हैं, शुगर नहीं आ सकता, फूड इंडस्ट्री उस टाइम पे, फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री उस टाइम पे थी नहीं। तो आंसर आ गया हमारा बी। कंप्यूटर जी बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन क्या कहता है मेरे बच्चों, डी इंडस्ट्रियलाइजेशन मतलब क्या हुआ कि भारत की जो इंडस्ट्रीज थी उसे खत्म करना। इंडस्ट्रियलाइजेशन का मतलब होता है नई इंडस्ट्रीज बनाना, और डी इंडस्ट्रियलाइजेशन का होता है जो इंडस्ट्रीज है उन्हें खत्म करना। अच्छा जी, कब की बात कर रहे हैं? As a major setback to which Indian industry. अच्छा जी, कॉलोनियल पीरियड की बात कर रहे हैं कि इंडिया की ऐसी कौन सी इंडस्ट्री थी जिसमें नुकसान हुआ इंडियंस को डी इंडस्ट्रियलाइजेशन का बच्चों। तो भैया आजादी से पहले हम जो मेन काम करते थे, अंग्रेजों के आने से पहले भी जो हम मेन काम करते थे वो क्या था, हमारा हैंडीक्राफ्ट का था। तो कौन सी इंडस्ट्री इसमें होनी चाहिए? आयरन स्टील तो हम पहले इतना ज्यादा इसके ऊपर फोकस ही नहीं कर पाते थे। टिस्को बनने के बाद आयरन स्टील वगैरह इस सब पे फोकस हुआ हमारा। कॉटन टेक्सटाइल वगैरह हमारा इतना ज्यादा फेमस नहीं था। कोल, क्योंकि कॉटन टेक्सटाइल्स तो इंडस्ट्रियलाइजेशन पहले हमारे यहाँ पर ज्यादा फेमस ही नहीं थी। कोल भी नहीं हो सकता, कोयला वगैरह से हम लोग इतना ज्यादा संबंध उस टाइम पे नहीं रखते थे, करते थे लेकिन बहुत ज्यादा नहीं होता था। हैंडीक्राफ्ट इंडिया का नंबर वन हुआ करता था पूरे के पूरे वर्ल्ड में। तो इंडियन इंडस्ट्री में सबसे ज्यादा नुकसान किसको हुआ बच्चों? हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री को हुआ। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए बच्चों? सी आंसर होना चाहिए। कॉपी और पेन लेके बैठ जाओ, किस किसका क्या क्या रीजन है ये ध्यान रखना जरूरी है। तो क्या आंसर हो जाएगा बच्चों इसका? आंसर नंबर सी हो जाएगा। अब आते हैं फटाफट से अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है बच्चों? The chief causal factor responsible for the decline of handicraft industry. देखो हैंडीक्राफ्ट के ऊपर एक और क्वेश्चन आ गया कि भाई हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री के डिक्लाइन होने का मेन रीजन क्या था, क्या रीजन था कि हमारा हैंडीक्राफ्ट जो है वो खत्म हो रहा था। तो बच्चों अंग्रेजों ने ना हमारे हैंडीक्राफ्ट को खत्म करने के लिए बहुत ज्यादा चालाकी चली। क्या करा उन्होंने? उन्होंने एक तो मशीन मेड प्रोडक्ट्स इंडिया में लाके रख दिए जिस जो कि बहुत सस्ते थे, और दूसरा जो हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट थे उन पे इतना ज्यादा टैक्स लगा दिया उन लोगों ने कि वो इतना ज्यादा कॉस्टली हो जाए कि लोग उनको खरीद ही ना पाए। लोगों को लगे यार ये तो बहुत महंगा है और ये वाला तो बहुत सस्ता है जो मशीन से बन के आ रहा है, तो हमें यूज करने से मतलब है हम मशीन वाला यूज कर लेते हैं, हैंडीक्राफ्ट वाले को काहे यूज करेंगे। तो ये बड़ी चालाकी चली थी ब्रिटेन वगैरह ने। तो टैक्सेस वगैरह इसके अंदर आने चाहिए। तो अब क्या करें, heavy duty on Indian handicraft product, बिल्कुल सही बात है, ये आंसर ही इसका आंसर हो सकता है। अगला क्या है, high tariff on export of raw material from India. अच्छा जी, ये भी इसका आंसर हो सकता है बच्चों, जरूरी नहीं है कि एक सिंगल वाला ही आंसर हो जाए। ये कह रहा है कि जो इंडिया से रॉ मटेरियल जाता था, नहीं नहीं नहीं, नहीं ये आंसर नहीं हो सकता बच्चों। ये कह रहा है high tariff on export of raw material from India, भाई ये तो नहीं था। अंग्रेजों ने जो इंडिया से एक्सपोर्ट होता था माल रॉ मटेरियल वाला, उस पे टैक्सेस कम लगा रखे थे। इन्होंने कहा कि रॉ मटेरियल पर टैक्सेस नहीं लगाएंगे हम, लेकिन जो इंडिया से फिनिश्ड गुड्स जाते थे, जैसे कि हैंडीक्राफ्ट के बने हुए फिनिश्ड गुड्स जो जाते थे, उस पे इन्होंने बहुत टैक्स लगा रखा था। तो ये वाला आंसर तो नहीं हो सकता, ये तो गलत हो गया, क्योंकि high tariff export of finished goods पे था, एक्सपोर्ट ऑफ रॉ मटेरियल पे नहीं था। अगला है high tariff on import of British goods into India, ये भी गलत कह रहा है कि भाई ब्रिटेन से जो सामान, ब्रिटिश से जो सामान आता था इंडिया में, उस पे उन्होंने टैक्सेस बहुत कम कर रखे थे और वो मशीन मेड प्रोडक्ट थे और बहुत सस्ते में बन जाते थे और इंडिया में सस्ते में बिकते थे, और उन पे टैक्सेस भी उन्होंने क्या कर रखा था, कम कर रखा था, हाई नहीं था, लेस था। तो ये भी नहीं हो सकता। इसका मतलब इसका आंसर क्या होना चाहिए बच्चों, A is the correct answer. तो फटाफट से चलते हैं आंसर की तरफ, A is the correct answer. अब आते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अच्छा जी, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है बच्चों हमारा, industries which can produce machine tools. अच्छा, ऐसी इंडस्ट्री जो मशीन नहीं बना रही, मशीन के टूल्स बना रही हैं, जिनको यूज किया जाएगा।
Producing article for current consumption. अच्छा, ऐसी इंडस्ट्रीज जो दूसरी इंडस्ट्रीज में यूज होने वाले प्रोडक्ट्स को बनाती हैं, ऐसी इंडस्ट्रीज जो मशीन में यूज होने वाले प्रोडक्ट्स को प्रोड्यूस करती हैं, ऐसी इंडस्ट्रीज को हम क्या कहते हैं बच्चों? इसका मैं एग्जांपल देता हूं आपको। सपोज करो गाड़ियों में गाड़ियां बन रही हैं, गाड़ियों में जो टायर यूज हो रहा है वो टायर बनाने वाली कंपनी, गाड़ियों में जो इंजन यूज हो रहा है उस इंजन को बनाने वाली कंपनी, गाड़ियों में जो इंटीरियर यूज हो रहा है उस इंटीरियर को बनाने वाली कंपनी। तो ऐसी कंपनीज को हम क्या बोलते हैं बच्चों? कंज्यूमर गुड्स नहीं, ये कंज्यूमर गुड्स नहीं है। क्यों? क्योंकि कंज्यूमर सीधा टायर लाके गाड़ी खुद नहीं बनाता, वो टायर खरीदती है एक कार कंपनी और वो कार बना के हमको कार यूज करने के लिए देती है। तो कंज्यूमर गुड्स तो नहीं हो सकती इसका मतलब। अच्छा जी, इंटरमीडिएट गुड्स इंडस्ट्री, जरूरी नहीं है कि ये इंटरमीडिएट इंडस्ट्री हो। क्यों? क्योंकि कंज्यूमर अगर सिर्फ एक टायर खरीदना चाहे तो वो खरीद सकता है, तो उसके लिए तो वो फाइनल हो जाएगी, वो इंटरमीडिएट नहीं होगी। तो इंटरमीडिएट भी नहीं कहा जाएगा इसमें। कैपिटल गुड्स इंडस्ट्री, हाँ जी बिल्कुल, ये इसका आंसर हो सकता है। और फिनिश्ड गुड्स भी नहीं कहा जाएगा, क्यों? क्योंकि टायर अपने आप में एक टायर है सिर्फ, और जब वो गाड़ी में चार या पांच टायर लग जाएंगे, पांचवा स्टेप नहीं होता है, तो पूरी गाड़ी कंप्लीट हो जाएगी, तो उसको हम फिनिश्ड गुड्स भी नहीं कह सकते। इसलिए आंसर क्या होना चाहिए बच्चों हमारा? Capital good industry. Capital good industry ऐसी इंडस्ट्रीज होती हैं जो ऐसी मशीनें, ऐसे प्रोडक्ट्स को तैयार करती हैं जो दूसरे प्रोडक्ट्स को बनाने में हेल्प करते हैं बच्चों। तो ऐसी इंडस्ट्रीज को हम कैपिटल गुड इंडस्ट्री कहेंगे। कंप्यूटर जी जरा आंसर बताइए फटाफट से, इसका आंसर नंबर सी आ गया बच्चों। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। बढ़िया, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? Which of the following does not highlighted the status of industrial sector during the colonial period? अब देखो भाई, ये does not, neither, never, in points पे बहुत ध्यान दिया करो बच्चों। ये कह रहा है कि इनमें से कौन सा नहीं हाईलाइट कर रहा है इंडस्ट्रियल सेक्टर को कॉलोनियल पीरियड में। मतलब जो हाईलाइट कर रहा होगा उसको नहीं लिखना, जो हाईलाइट नहीं कर रहा होगा उस पर ध्यान देना है। तो इंडस्ट्री कैसी थी उस टाइम पे देखते हैं जरा। Capital good industry were lacking, तो ये तो बिल्कुल सही बात है। अगला, British followed equi proportional tariff policy. अच्छा जी, ये वाली बात पे जरा ध्यान दो। पहले वाले में उसने बोला कि कैपिटल गुड इंडस्ट्रीज लैकिंग थी, तो नॉट वाली बात में यहां साबित होती नहीं ये वाली बात, लैकिंग तो थी ही थी, तो नॉट नहीं, वो तो यस हो गया। अब कह रहा है कि ब्रिटिशर्स ने इक्वी प्रोपोर्शनल टैरिफ पॉलिसी, मतलब ये कह रहा है कि ब्रिटिशर्स ने ऐसी पॉलिसी फॉलो करी बच्चों जिसमें सब पे बराबर टैक्स था, चाहे इंपोर्ट हो, चाहे एक्सपोर्ट हो, चाहे हैंडीक्राफ्ट हो, चाहे मशीन मेड प्रोडक्ट्स हो। तो ये वाले गलत चीज है, मतलब नॉट हाईलाइटेड में ये वाली बात आ सकती है हमारी।
अगला पढ़ लेते हैं, क्या पता और भी आंसर हो इसके। Conversion of India as a sprawling market for British finished goods, तो ये तो उस टाइम पे था ही, तो ये वाला भी आंसर हमारा नहीं हो सकता है, ब्रिटिश ने तो ऐसा किया ही था। इंडियन हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री डिक्लाइंड, ये भी नहीं हो सकता क्योंकि ऐसा तो ब्रिटिशर्स ने किया ही था, ऐसा ब्रिटिशर्स ने नहीं किया था, इसलिए नॉट वाले में हमारा आंसर क्या आना चाहिए बच्चों, बी आंसर। तो कंप्यूटर जरा आंसर बताइए, बहुत बढ़िया, बी आंसर आ गया। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ बच्चों जल्दी से। Which of the following industry lies was या were covered under the public sector during the colonial period. भाई अंग्रेजों ने ऐसी कौन सी इंडस्ट्री थी जिसको पूरा का पूरा अपने कंट्रोल में ले रखा था, और यही गलती थी उनकी कि उन लोगों ने क्या करा, बाकी इंडस्ट्रीज पे ध्यान ही नहीं दिया, सिर्फ और सिर्फ एक ही इंडस्ट्रीज को फोकस करा क्योंकि इसकी वजह से उनको फायदा मिल रहा था बच्चों। तो इसका आंसर है रेलवे, लेकिन बाकी देख लेते हैं, क्या पता कोई और ऑप्शन कहना चाह रहा हो कुछ और। एनिमेशन तो बच्चों उस टाइम पे था ही नहीं, सब कुछ ब्रिटेन वगैरह से ही ये हथियार वगैरह, अ, लेके आते थे। ऑल ऑफ the above हो नहीं सकता क्योंकि एक गलत हो चुका है। और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पे अंग्रेजों ने बिल्कुल ध्यान नहीं दिया, सिर्फ और सिर्फ इंट्रोडक्शन ऑफ इंडियन पोस्ट उन लोगों ने करा, मतलब पोस्टल सर्विसेज की शुरुआत करी, जिससे हमें अब कबूतर जा जा करके कबूतर के थ्रू चिट्ठी नहीं भेजनी पड़ती थी, चिट्ठियों को लोग लेके जाने लग गए। पोस्टल सर्विसेज की शुरुआत भी इंडिया में अंग्रेजों ने कर दी थी, बट रेलवे को उन्होंने पूरा अपने अंडर में ले रखा था, तो इसी को हम लोग पब्लिक सेक्टर मानेंगे। तो आंसर होना चाहिए हमारा आंसर नंबर ए बच्चों। आ जाओ फटाफट से अगले क्वेश्चन पे। अब क्या कह रहा है, the main focus of the industrial policy during the colonial period. सबसे मेन फोकस इंडस्ट्रियल पॉलिसी में किस चीज पे था, मतलब भारत को क्या करना चाहते थे वो लोग, भारत को बर्बाद करना चाहते थे, हैंडीक्राफ्ट को खत्म करना चाहते थे, यहां से कच्चा माल लेना चाहते थे और फिनिश्ड गुड्स इंडिया में देना चाहते थे। ये तीन चार चीजों पे आप ध्यान रखो, आपको आंसर मिल जाएगा। ऑप्शन पढ़ के देखते हैं। स्ट्रेंथन द इंडस्ट्रियल इंडिया, बिल्कुल गलत बात, ऐसा तो करा ही नहीं उन्होंने। ये कह रहा है कि कौन सा फोकस किया था उन्होंने, तो स्ट्रेंथन तो करने की कोशिश की ही नहीं, बर्बाद कर रहे हैं भारत को। Strengthen the flourishing industrial base of Britain, हाँ ये वाली बात समझ में आ रही है कि उन्होंने ब्रिटेन के इंडस्ट्रियल बेस को मजबूत किया था, ये वाली बात समझ में आ रही है। अब देखें सी वाले में क्या कह रहा है, strengthening the industrial base of India along with Britain, नहीं ये भी नहीं किया उन्होंने, ब्रिटेन और इंडिया दोनों को फ्लोरिश करने की कोशिश नहीं की थी, सिर्फ और सिर्फ ब्रिटेन को फ्लोरिश करने की कोशिश की बच्चों। अगला है कैनॉट कमेंट। अभी हम कमेंट क्यों नहीं कर सकते, हमें तो सब पता है, हम तो कमेंट करेंगे ही करेंगे। The goal of the industrial policy during the period of was not clear, नहीं भाई बिल्कुल क्लियर था, ऐसा नहीं था कि अंग्रेजों को क्लियर नहीं था, अंग्रेजों को सब क्लियर था, उनका टू फोल्ड मोटिव था, भारत को रॉ मटेरियल एक्सपोर्ट करने वाला कंट्री बना के रख दिया था उन्होंने, और यहाँ की इकोनॉमी को बर्बाद करने की कोशिश कर रहे थे वो लोग, यहाँ के कल्चर को खराब कर रहे थे। सबसे पहले उन्होंने यहाँ के एजुकेशन सिस्टम पे कब्जा कर लिया, यहाँ के सारे वेद पुराण वगैरह को इंग्लिश में कन्वर्ट कर लिया, और फिर हमें इंग्लिश की एजुकेशन देना स्टार्ट कर दिया, और हम ही अपने कल्चर को धीरे-धीरे भूलने लग गए। खैर हम कल्चर को छोड़ते हैं अभी फिलहाल, अपने क्वेश्चन पे चलते हैं। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए? बी। ये आप लोगों के ऊपर है कि आप अपनी इंडिया को कैसे आगे बढ़ाते हो। अच्छा जी, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। The major intention behind the deindustrialisation move by the colonial government in India. भाई मेन इंटेंशन क्या थी इंडिया पे डी इंडस्ट्रियलाइजेशन करने की? किसकी? अंग्रेज सरकार की। Was promote capital good industry and domestic production of finished goods. <laughs> भाई देखो तारीफ कर रहा है कि अंग्रेजों की, ये कह रहा है कि इन अंग्रेजों ने इंडिया में डी इंडस्ट्रियलाइजेशन मतलब हैंडीक्राफ्ट को इसलिए खत्म करा ताकि वो बाद में यहाँ पर कैपिटल गुड इंडस्ट्री और डोमेस्टिक यहाँ पर फिनिश्ड गुड्स इंडस्ट्री को प्रमोट कर सके। भाई ऐसा तो बिल्कुल नहीं किया था उन्होंने, उन्होंने तो इंडिया को बर्बाद करके रख दिया था। तो ये चीज क्या हो सकती है बच्चों? फॉल्स। ये क्या आंसर आएगा इसका? फॉल्स। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करा था, इसमें कोई आधा सच आधा झूठ नहीं है। आंसर क्या हो गया इसका हमारा? B is the correct answer. तो कंप्यूटर जरा आंसर बताइए, B is the correct answer. बच्चों अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? The major characteristics of India foreign trade during the colonial period. क्या मेन फीचर था कॉलोनियल पीरियड में? मेन कैरेक्टरिस्टिक्स क्या थी इंडिया के फॉरेन ट्रेड की? मतलब इंडिया विदेशों से क्या ट्रेड करता था? To maintain a huge export surplus. बिल्कुल ऐसा तो था। हम कहेंगे यार इंडिया इतना ज्यादा एक्सपोर्ट करता था तो, तो बड़ी अच्छी बात थी। नहीं बच्चों, अच्छी बात नहीं थी, क्योंकि इंडिया एक्सपोर्ट जो करता था ना, ध्यान दो जरा, वो करता था किसका? रॉ मटेरियल का। रॉ मटेरियल मतलब कच्चा माल। तो बच्चों कच्चा माल सस्ता होता है या पक्का माल सस्ता होता है? फिनिश गुड्स मतलब आटा महँगा आता है या ब्रेड महँगी आती है? ब्रेड महँगी आती है नहीं आती है? तो हम एक्सपोर्ट करते तो थे बहुत सारा, हम बहुत ज्यादा प्रोडक्शन करते थे और एक्सपोर्ट भी बहुत ज्यादा करते थे, पर जो ये रॉ मटेरियल होता था ना बच्चों, इसका प्राइस क्या होता था? बहुत ही लो होता था। और हम क्योंकि रॉ मटेरियल सारा का सारा बेच दिया करते थे तो हमारे पास बनाने के लिए कुछ बचता ही नहीं था। अब कंजम्पशन तो हमें भी करना है, तो हमें क्या करना पड़ता था? इंपोर्ट करना पड़ता था। किसका? फिनिश्ड गुड्स का बच्चों।
फिनिश गुड्स का हमें क्या करना पड़ता था? इंपोर्ट करना पड़ता था। और ये जो होती थी ये बहुत महंगी होती थी, हाई प्राइस की होती थी। तो इसकी वजह से हमारा एक्सपोर्ट में सरप्लस तो था, लेकिन जो वैल्यू थी उसकी वो बहुत कम होती थी। मतलब हमें यहाँ बहुत कम पैसे मिलते थे और यहाँ से बहुत, अ, ज्यादा पैसे हमें पे करने पड़ते थे। अच्छा जी, तो it maintain an overall deficit. अच्छा जी, हाँ, ओवरऑल डेफिसिट तो होता ही था हमारा। It maintained the trade balance, balance तो बिल्कुल भी नहीं था, तो ये तो आंसर नहीं हो सकता। Import were always greater than exports लिखना चाहिए था, यहां पर इंपोर्ट लिख दिया है। Imports were always greater than export लिखना चाहिए था, लेकिन ये भी आंसर नहीं हो सकता। हमारा इंपोर्ट जो है ज्यादा नहीं होता था किससे? एक्सपोर्ट से। इंपोर्ट तो हमेशा क्या होता था? कम होता था। एक्सपोर्ट ज्यादा मात्रा में होता था, बट उसकी कीमत बहुत कम होती थी। तो हमारा क्या था? It maintained a huge export surplus. Export surplus तो होता था। अगर यहां पर लिखा होता है exports were always greater than import, तो हमारा आंसर क्या आ जाता है बच्चों? डी आंसर आ जाता। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए बच्चों? ए आंसर होना चाहिए। अच्छा जी, तो A is the correct answer. तो इंडिया का एक्सपोर्ट ज्यादा था, बट उस एक्सपोर्ट की वैल्यू हमेशा इंपोर्ट से कम होती थी, तो हम सरप्लस में नहीं डेफिसिट में ही रहते थे। बट मात्रा देखी जाए तो एक्सपोर्ट की हमेशा मात्रा ज्यादा होती थी। अब फिनिश गुड्स खरीदने की वजह से हम घाटे में चले जाते थे। तो आइए जरा घाटे से थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which of the given statement categorize the status of Indian economy during the British rule? मतलब अंग्रेजों के टाइम पे कौन सी इकोनॉमी हमारी थी, इनमें से बताना है। तो हमारी इकोनॉमी वाइब्रेंट इकोनॉमी थी, वेल डेवलप्ड इंफ्रास्ट्रक्चर, ऐसा तो था ही नहीं। अंग्रेजों से पहले ऐसा था, बट यहां क्या पूछा है? Categorize the status of Indian economy during the British rule. अंग्रेजों के आने के बाद क्या ऐसा था? नहीं, अंग्रेजों के आने के बाद ऐसा नहीं था। अच्छा जी, stagnant economy with heavy reliance on agriculture sector. हाँ, ये बात एकदम सही कह रहे हैं कि हमारी इकोनॉमी उस टाइम पे अंग्रेजों ने स्टैग्नेंट कर दी थी, मतलब बहुत ही ग्रोथ रेट कम हो गया था और मोस्टली लोग सिर्फ खेती पे डिपेंडेंट थे, बाकी सारे धंधे बिजनेस बंद करवा दिए अंग्रेजों ने, इतने मक्कार थे। अब फ्लोरिश्ड मार्केट, भाई बिल्कुल नहीं, फ्लोरिश्ड वर्ड जहां आ जाए वहां कॉलोनियल इकोनॉमी छोड़ देना। कॉलोनियल से पहले वाली सब कुछ फ्लोरिश थी, अंग्रेजों के आने के बाद सारा फ्लोरिश खत्म हो गया हमारा। Prevalence of rampant poverty, हाँ बिल्कुल भाई साहब ये वाला हो सकता है। क्यों? क्योंकि अंग्रेजों की वजह से हमारी जो पॉवर्टी थी वो बहुत इंक्रीज हो गई थी, रैम्पेंट पॉवर्टी और अनएम्प्लॉयमेंट, बिल्कुल बेरोजगारी को भी इन लोगों ने बढ़ा दिया। तो सेकंड भी हो सकता है बच्चों और फोर्थ भी हो सकता है। तो ऑप्शन देखिए, फर्स्ट एंड थर्ड नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। D is the correct answer बच्चों, डी ही हमारा आंसर हो सकता है। कंप्यूटर जी जरा आंसर बताइए। बहुत बढ़िया, आंसर आ गया हमारा डी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ये आपको कंफ्यूज कर सकते हैं, इसलिए इनको अच्छे से कर लीजिए। इनमें से एग्जाम में पक्का आने ही आने वाला है। एक चैप्टर के इतने सारे क्वेश्चंस मैं आप लोगों को करा दे रहा हूं कि आपको कहीं और से कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है। इवन अगर आप चैप्टर भी रीड नहीं करते हो और इन क्वेश्चंस की वीडियोस देख लेते हो तो आपका चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, मेन मेन पॉइंट्स आप कवर कर लोगे। इसका मतलब ये नहीं है कि आपको चैप्टर पढ़ना नहीं है, भाई चैप्टर तो पढ़ना है, क्योंकि कुछ नई चीजें आपको पता होनी चाहिए। अभी एसर्शन और रीजन भी तो करने वाले हैं हम लोग इसके बाद। आओ जरा अगले क्वेश्चन पे। Arrange the following chronological order. जो केबीसी देखते होंगे उन्हें पता लगता होगा, सिलेक्शन ऐसे ही होता है। क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर मतलब बढ़ते हुए क्रम में इसको सेलेक्ट करना है कि सबसे पहले क्या हुआ, उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद क्या हुआ। तो एस्टेब्लिशमेंट ऑफ टिस्को हमें ईयर अगर पता है तो हम आराम से कर लेंगे। First census of India collected during the British, तो ये अठारह सौ इक्यासी तिरासी के बीच में हुआ था। स्यूज कैनल हमारा 1869 में आया था और रेलवे हमारी 1853 1854 इसमें आई थी। 1850 से शुरुआत हुई थी, तिरपन में पहली ट्रेन चली थी और चौवन में बंबई टू थाने हमारा ट्रेवल स्टार्ट हो गया था भैया। तो तिरपन चौवन के बीच की उस टाइम को पीरियड को मानते हैं। तो नंबर वन पे क्या आना चाहिए भाई? सबसे पहले आना चाहिए नंबर वन पे ये, इसके बाद आना चाहिए स्यूज कैनल नंबर दो पे, और फिर आना चाहिए नंबर तीन पे, नंबर चार पे, मतलब उल्टे क्रम में। तो देखो कहीं पर लिखा हुआ है चार तीन दो एक, चार तीन दो एक, सी में लिखा हुआ है चार तीन दो एक, तो चार तीन दो एक is the correct answer बच्चों। क्या आंसर हो गया इसका? चार तीन दो एक, तो C is the correct answer. तो आंसर हमारा क्या आ गया? सी आ गया। देखो कितना आसान है बच्चों, बस आपको ये डेटा याद होना चाहिए। अब इस डेटा को आप नोट कर लीजिए कौन सा किस ईयर में हुआ था, और अगर आपको डेटा याद नहीं रहते तो हमारा चैनल है बच्चों KelvinCommerce, इसको आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिए। इसमें आपको देखने को मिलेंगे शॉर्ट्स, और हर शॉर्ट के अंदर हमने आपको एक ऐसा ही लॉजिकल आंसर, एक डेट, एक इंपॉर्टेंट फैक्ट, इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपके कोर्स से रिलेटेड है वही कराया है बच्चों। तो ध्यान दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल KelvinCommerce को। अब चलते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन पे। What was the condition of foreign trade during the British rule?
भाई क्या कंडीशन थी फॉरेन ट्रेड की ब्रिटिश रूल में? तो भाई अंग्रेजों ने हमारे ऊपर टैक्सेस खूब सारे लगा रखे थे और वहां से जो माल आता था उस पर टैक्सेस खत्म कर रखे थे, यही कंडीशन थी। ढूंढते हैं भाई, net export of raw material, हम एक्सपोर्ट करेंगे रॉ मटेरियल का, हाँ ये तो था ही था, बिल्कुल था। Net import of finish goods, ये भी था। भाई हम लोग रॉ मटेरियल को एक्सपोर्ट करते थे और वहां से पक्का माल खरीदते थे। टैक्सेस की बात करी नहीं अभी इसने, अगर टैक्सेस की बात करता तो हम क्या कहते कि भाई अंग्रेजों ने हमारे ऊपर बहुत ज्यादा टैक्सेस लगा रखे थे। Surplus on account of foreign trade was spent on, very good, ये कितना अच्छा पॉइंट बताया भाई। अंग्रेज इंडिया में जो भी सरप्लस होता था एक्सपोर्ट का, रॉ मटेरियल बेच के जो भी पैसा आता था, उस सारे पैसे को अपने वॉर एक्सपेंसेस और मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट में लगाते थे, अपने ऑफिशियल्स को सैलरी बांटने में खर्च करते थे उस पैसे को। मतलब हमारे यहां पर अपनी हुकूमत को और मजबूत करते थे हमारे ही पैसे से, इतने तेज थे। तो ऑल ऑफ the above इसका आंसर होना चाहिए, सारे के सारे ऑप्शन ठीक है। तो कंप्यूटर जी इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा, आंसर नंबर डी हो जाएगा बच्चों। आइए फटाफट से नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। अच्छा जी, British restricted India's foreign trade with which of these nation. अच्छा, ब्रिटिशर्स ने कौन से नेशन से हमारे ट्रेड को रेस्ट्रिक्ट कर दिया था? अच्छा जी, क्या अमेरिका से हम ट्रेड कर पाते थे? नहीं भाई, ब्रिटेन से तो करते थे, चाइना से करते थे, अमेरिका से नहीं करते थे, श्रीलंका से भी करते थे। तो अमेरिका हटा दो, इसलिए ए आंसर नहीं हो सकता। ब्रिटेन ठीक, चाइना ठीक, अमेरिका और ईरान, अमेरिका आ गया यहां पर तो ये भी नहीं हो सकता। हाँ, ईरान से तो हम लोग करते थे। ब्रिटेन, अमेरिका फिर आ गया, जहां अमेरिका वहां हटा दो, इन्होंने अमेरिका से ट्रेड नहीं करने दिया हमको कभी भी। तो लास्ट आंसर होगा ब्रिटेन, चाइना, श्रीलंका और ईरान। तो D is the correct answer बच्चों। तो फटाफट से देखिए आंसर क्या आ रहा है, D is the correct answer. अब आ जाओ फटाफट से नेक्स्ट क्वेश्चन पे। भाई तुरंत पहुंचते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the given statement is incorrect. भाई देखो करेक्ट पूछता है तो क्वेश्चन समझने में दिक्कत नहीं होती, इनकरेक्ट पूछता है तो उल्टा सोचना पड़ता है। With regard to the demographic status of India on the eve of independence, तो हमें देखना है डेमोग्राफिक, अ, स्टेटस का मतलब होता है population status, living status of population, <coughs> लोग कैसे रहते थे उस टाइम पे। अच्छा, तो which is incorrect. अच्छा, the first census of year 1881, बिल्कुल सही बात है, ये तो डेमोग्राफिक, अ, कन-, अ, कंडीशन में आ ही जाएगा कि हाँ भाई ये इनकरेक्ट नहीं है, करेक्ट है कि 1881 के आसपास हमारा सेंसस जो है वो हुआ था। अच्छा जी, India entered the second stage of demographic transition post 1947। ओहो, ये कह रहा है कि जब भारत हमारा आजाद हुआ उसके बाद हम सेकंड स्टेज पे आए थे डेमोग्राफिक ट्रांजिशन के। तो बच्चों ये वाली बात गलत है, ये 1947 नहीं, ये आना चाहिए 19, 1920, 1920, 1920, 1921, जिसको हम ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड कहते हैं। 1920 में दिक्कत आई थी और 1921 is the year of great divide, तो 1921 होना चाहिए। अच्छा जी, 20 नहीं लिखा जाएगा, 1921 लिखा जाएगा। 1920 में समस्या आई थी और 21 के बाद कभी कोई समस्या नहीं आई। हमारी जो जनसंख्या है वो बढ़ती ही बढ़ती चली गई क्योंकि हमारी स्थिति अच्छी होने लग गई थी इसके बाद हेल्थ फैसिलिटीज वगैरह की। उससे पहले बहुत बुरी हालत थी इंडिया की। फीमेल लिटरेसी रेट, ये भी सही बात है, तो ये भी आंसर नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता। इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट, ये भी सही बात है कि भाई टू, टू वन एट पर थाउजेंड थी उस टाइम पे, मतलब हजार में से 218 बच्चे तो एक साल का होने से पहले ही उनकी मृत्यु हो जाती थी, डेथ हो जाती थी अंग्रेजों के टाइम पे। तो हमारा आंसर होना चाहिए बच्चों यहां पर answer number B. Computer ji answer बताइए, बहुत बढ़िया, आंसर नंबर बी। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, but which is the last question of this series. India entered, अरे वाह, यहां पर इन्होंने ईयर भी दे दिया। अरे वाह, देखो मैंने आपको बताया था 1921, तो 1921 यहां पर लिखा हुआ है, यहां पर 1921 मूवी की बात नहीं हो रही है। 1921 में कौन सी स्टेज में आ गया था इंडिया बच्चों? सेकंड स्टेज में। मतलब 1921 एक ईयर है जिससे पहले इंडिया की पॉपुलेशन में कई बार ऐसा हुआ कि ये इंक्रीज भी हुई और ये डिक्रीज भी हुई, मतलब बढ़ी भी और घटी भी। बट 1921 के बाद हमने पीछे मुड़ के नहीं देखा, हमारी पॉपुलेशन हर साल क्या होती गई, इंक्रीज और इंक्रीज और इंक्रीज, और आज हम 140 करोड़ से भी ज्यादा हो चुके हैं। तो बच्चों इंडिया की पॉपुलेशन में एक्सप्लोजन आना शुरू हुआ था 1920 के बाद, इसीलिए इसको second stage of demographic transition कहते हैं। और that is the power of our country कि हमारे पास सबसे ज्यादा मात्रा में क्या है बच्चों, यूथ कैटेगरी, 60% से भी ज्यादा, लगभग 65-70% पॉपुलेशन ऑफ इंडिया जो है वो 25 से और 45 के बीच में, 25-50 के बीच की एज की है। मतलब इनमें सबसे ज्यादा एनर्जी होती है और ये लोग ज्यादा काम कर सकते हैं। तो this is the young India, जवान इंडिया है बच्चों, काम करता है ज्यादा, कम पैसे लेके भी काम कर देते हैं इंडियंस। इसलिए इंडिया जो है वो नंबर 1 में हो रखा है किस मामले में, आउटसोर्सिंग के मामले में। ये पॉइंट्स भी हमें आगे पढ़ने हैं। तो इसका आंसर कंप्यूटर जी बताइए फटाफट से, आंसर हो गया इसका बी। यहां पर हमारे एमसीक्यू होते हैं कंप्लीट। मिलते हैं फटाफट से नेक्स्ट वीडियो जिसके अंदर हम करने वाले हैं असर्शन एंड रीजन और उसके बाद केस स्टडीज। तो बच्चों सारे के सारे क्वेश्चंस को हमें कंप्लीट कर देना है और इस सारी की सारी वीडियो को जानने के लिए आपको करना क्या है, हमारे KelvinCommerce को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना। क्यों? क्योंकि अगली वीडियो का अपडेट आपको बहुत जल्दी मिलने वाला है। थैंक यू दोस्तों।